नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूँ Amish Devgan. रात के नौ बज चुके हैं और आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे टक्कर का ये मेगा शो ट्यूसडे एडिशन। विधानसभा चुनाव से पहले Mumbai में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के पोस्टर लगाए गए हैं, जिस पर विवाद हुआ है और जिस पर राजनीति भी हो रही है। और क्या वाकई डिवाइड एंड रूल है या डिवाइड करके 80 परसेंट लोगों का वोट काटना है, इसका मकसद क्या है? आज इसी पर CNBC Awaaz पे एक बड़ी पॉलिटिकल टक्कर है, तो मेरा निवेदन है आज का कार्यक्रम जरूर जरूर देखें।
Mumbai में योगी आदित्यनाथ का ये पोस्टर चुनाव का रुख साफ साफ बता रहा है। इससे पहले हरियाणा चुनाव में सीएम योगी का एक बयान काफी फेमस हुआ था।
कि बटोगे तो कटोगे, एक रहोगे तो नेक रहोगे।
अगर वो कह रहे हैं कि बटो नहीं कटो नहीं, तो पीडीए परिवार भी तो नहीं बटेगा। तो वो तो नारा आपके लिए लगा रहे हैं कि पीडीए परिवार के लोग बटना मत।
कि न तो बटेंगे न ही कटेंगे, तानाशाही के खिलाफ डटेंगे और अहंकार के पंख छटेंगे।
देश जब आज़ाद हुआ और उसके बाद जो बटा देश और उसके बाद जो लोगों ने विभा, विभाजन की विभीषिका देखी, उसका पुन, उसकी पुनरावृत्ति न हो, इसका सार और इसके मूल आत्मा यही।
वैसे सपा के बड़े नेता अबू आजमी के एक बयान पर भी सियासत गर्म है।
हम दो एमएलए, हमें हमें छह आठ एमएलए चाहिए और जिस दिन अखिलेश भाई आठ एमएलए होंगे ना, किसी की माँ ने दूध नहीं पिलाया मुसलमान को।
बटने वाले मामले पर पीएम मोदी भी इसी महाराष्ट्र से एक बड़ा संदेश दे चुके हैं।
हमें याद रखना है, अगर हम बटेंगे तो बांटने वाले महफिल सजाएँगे।
इस बीच शरद पवार गुट के नेता रोहित पवार ने एक बड़ा आरोप लगा दिया है।
जो महायुति का नेता है वहाँ पे वो 50-50 करोड़ हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में कैश का इस्तेमाल करेंगे कि एक छः से सात गाड़ियाँ थी, उसमें से सिर्फ एक गाड़ी पकड़ी गई और एक गाड़ी में पाँच करोड़, तो अगर छह गाड़ी में तो करीबन तीस करोड़ से भी ज़्यादा पैसा वहाँ पे है।
इस आरोप प्रत्यारोप के बीच सीटों पर खींचतान वाली सदाबहार सियासत भी जारी है।
पच्चीस तीस जगहों का प्रॉब्लम है, सॉल्व हो जाएगा। सीट शेयरिंग में इस तरह का होते ही रहता है। हमारा जो इशू है वो आजकल में क्लोज होगा।
लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल है कि क्या हरियाणा वाला सियासी कार्ड महाराष्ट्र में काम आएगा? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, वोट में दरार, किसका बेड़ा पार?
और अब वक्त है सुप्रसिद्ध विश्लेषण का, बटने पर वोट कटने वाला विश्लेषण। पहला फैक्ट जो पोस्टर आया, हरियाणा की तरह महाराष्ट्र में भी हिंदू वोट बैंक में बंटवारे की सियासत का मुद्दा हाफी हाफी हावी रहेगा। और हावी इसलिए रहेगा जो कि ये पोस्टर लगा, क्योंकि ऐसा लोकसभा चुनाव में भी हुआ है कि ओबीसी और दलित और महादलित वोट बटा है और इसीलिए वहाँ पर गैर बीजेपी पार्टियाँ जो है वो जीत कर आई हैं। दूसरा फैक्ट जो कि महत्वपूर्ण है, वोटर जातियों में बढ़ते हैं तो एनडीए को नुकसान होता है। यूपी लोकसभा चुनाव में भी कई सीटों पर इसका इंपैक्ट देखने को मिला और वोटर बटा, इसके लिए नुकसान हुआ। लेकिन नैरेटिव यह था कि संविधान बदला जाएगा, आरक्षण समाप्त होगा, लेकिन वो नैरेटिव अब हरियाणा चुनाव के बाद ध्वस्त हो गया है और उल्टा राहुल गांधी ने बयान दे दिया कि हम आरक्षण को लेकर सोचेंगे, विचार करेंगे। फिर उन्होंने क्लैरिफिकेशन इशू जरूर करी, लेकिन उसका नुकसान हो चुका था। तीसरा फैक्ट जो कि महत्वपूर्ण है, महाराष्ट्र लोकसभा चुनाव में 12 से 14 सीटों पर अल्पसंख्यक वोट एक मुश्त बीजेपी के खिलाफ गया, यानी एनडीए के खिलाफ गया, शिवसेना शिंदे गुट और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ गया। और अब चौथा फैक्ट जो कि महत्वपूर्ण है, धुले लोकसभा में बीजेपी की हार हुई, हालाँकि छह विधानसभा क्षेत्रों में से पाँच पर बीजेपी को बम्पर जीत मिली, लेकिन मालेगांव सेंट्रल जो कि मुस्लिम बहुल है, वहाँ पर कांग्रेस को लगभग लगभग दो लाख वोट पड़ गया और बीजेपी को पैंतालीस सौ वोट पड़ा, तो वहाँ पूरी गेम बदल गई और बीजेपी ये सीट हार गई फाइनली। अब मैं आता हूँ पाँचवें फैक्ट की तरफ। मुस्लिम वोट बैंक का बड़ा हिस्सा उद्धव गुट और कांग्रेस को मिला है, जो कि हार्ड फैक्ट है। अब मैं आता हूँ छठे फैक्ट की तरफ। हरियाणा चुनाव में ज्यादातर जातियाँ एकजुट थी, जिसका सीधा फायदा बीजेपी को मिलता हुआ हमें दिखा है। सातवां फैक्ट, झारखंड में पिछड़ा और आदिवासी वोट बटा तो जेएमएम को इसका सीधा लाभ होगा। इसका मुकाबला करने के लिए बीजेपी ने धर्मांतरण और आबादी असंतुलन को मुद्दा बनाया है, क्योंकि वहाँ पर आदिवासी इलाकों में कन्वर्जन बहुत ज्यादा हो रहा है, तो बीजेपी ने उसके बड़ा मुद्दा बनाया है। लेकिन आज का बड़ा सवाल यही है, क्या सिर्फ सियासी लाभ के लिए, फायदे के लिए विपक्ष जाति की दीवार खड़ी कर रहा है? आज का यह बड़ा प्रश्न है और मेरे साथ कई दिग्गज मेहमान जुड़ेंगे आज की इस चर्चा के लिए। Sudhanshu Trivedi, BJP member of parliament, Mahua Maji, JMM member of parliament, उन दोनों का सीधा फेस ऑफ होगा। मेरे साथ सुनील यादव हैं जो कि समाजवादी पार्टी के हैं, मेरे साथ बृजमोहन श्रीवास्तव हैं जो कि एनसीपी अजीत पवार गुट के हैं, इनका और एनडीए का लगभग लगभग फॉर्मूला तय हो गया है। और आनंद दुबे हैं जो सुबह से आज हेडलाइंस के अंदर है, जिन्होंने बयान दिया है बटने और कटने को लेकर, उनका भी अभिनंदन है। शिवसेना शिंदे, शिवसेना उद्धव गुट के, आपका भी अभिनंदन है। तो आप तमाम लोगों का स्वागत है। सुधांशु त्रिवेदी, इस चर्चा की मैं शुरुआत कर लेता हूं। क्या आपको लगता है ये जो बटने और कटने वाला पोस्टर सामने आया, कांग्रेस कह रही है, शिवसेना उद्धव गुट कह रहा है, ये बीजेपी की सोची समझी साजिश है चुनाव को पोलराइज करने की, और अखिलेश यादव भी एक मुश्त यही कह रहे हैं।
अमीश जी, बड़े आश्चर्य की बात है, बटने की बात करना, बटने से रोकने की बात करना और एकता की बात करना में साजिश नजर आता है। मैं तो सिर्फ याद दिलाना चाहता हूं, हम सब में से ज्यादातर लोगों ने वो कहानी सुनी होगी कि बचपन में कि एक बूढ़ा किसान जब बहुत बूढ़ा हो गया और वो लग रहा था उसे कि मेरा जीवन कितने दिन चलेगा, तो उसने अपने चारों बेटों को बुलाया और उसको खूब सारी ये बेंत की एक गठरी बना के दी और कहा कि अब इसको तोड़ो, तो चारों ने जोर लगाया, नहीं तोड़ पाए। फिर सबको खोल दिया उसको और एक एक बेंत सबको दे दिया, सबने तोड़ दिया। उसने कहा बस मेरे बच्चों ये याद रखना, अगर तुम एकजुट रहोगे तो तुम्हें कोई नहीं तोड़ पाएगा, अलग-अलग हुए तो इन्हीं सीकों की तरह तोड़ दिए जाओगे। ये तो पंचतंत्र की कहानियों में है और जो इन लोगों का भी लिखा हुआ इतिहास था, हमें यही बताया गया भारत इतना महान देश था, हमारी जीडीपी सबसे अच्छी थी, हम तो महात्मा बुद्ध के देश थे, हमने महात्मा गांधी का इतना आदर्श लगाया, क्यों हार गए? साहब कहा गया जात बिरादरी में बट गए इसलिए हार गए। मैं पूछना चाहता हूं, आप अंग्रेजों के जमाने में तो दोष देते हैं कि हिंदू मुसलमान की लड़ाई अंग्रेजों ने कटवाई।
लेकिन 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 मेरा मेरा प्रश्न यह है, मेरा सुधांशु मेरा प्रश्न यह है कि यूपी हो, महाराष्ट्र हो, झारखंड हो, हर जगह बंटवारे की बात हो रही है।
इसको यार जी
आप झारखंड के अंदर कह रहे हैं और खास तौर पर झारखंड के अंदर आप मुद्दा उठा रहे हैं, पिछड़ा और आदिवासी वोट बैंक अगर बटेगा तो उसका फायदा जेएमएम को मिलेगा, जो हार्ड फैक्ट है। लेकिन आप वहां पे आबादी असंतुलन, कन्वर्जन यानी धर्मांतरण का मुद्दा उठा रहे हैं।
देखिए मैं जो आ, मैं जो मैं जो कहना चाह रहा हूं अमीश जी, ये चुनाव से बहुत परे की चीज है, चुनाव बहुत छोटा है। देश की स्थिति क्या होगी, मैं अपना एक वाक्य पूरा करके फिर वर्तमान का भी बताता हूं। अगर जयचंद और पृथ्वीराज में बटे नहीं होते तो मोहम्मद गोरी काट नहीं पाता, यदि आम्भी और पोरस बटे नहीं होते तो सिकंदर आ नहीं पाता। इसलिए बटने से कटने का मामला हजारों साल का है। इसको चुनाव जैसी छोटी चीज से बचाइए नहीं। ये नहीं कि भाजपा मजबूत होगी भाजपा कमजोर होगी, देश मजबूत होगा या देश कमजोर होगा। अगर आज आदिवासियों के हक के ऊपर बाहर से जो घुसपैठिए हैं उनका दबाव हो रहा है। क्या ये सच नहीं है कि झारखंड के तमाम इलाकों में आदिवासियों की जनसंख्या में डेमोग्राफी में चेंज आया है?
बड़ा बदलाव है।
उसी ढंग का चेंज जैसा असम में आया था, वैसा ही चेंज जो कि बंगाल के मालदा के जिलों में आया था, मगर किसी को कुछ नहीं दिखता क्योंकि सबको शॉर्ट टर्म चाहिए। हम वो देश हैं, हम वो पार्टी हैं देश की उस परंपरा की जो कहते हैं 25 साल का हमारा प्लान है अमृतकाल का, और प्रधानमंत्री जी ने कहा ये 25 साल 1000 साल के भारत का आधार बनाएँगे।
जी।
बाकी किसी को चिंता है दो में भारत विकसित राष्ट्र बनेगा, या बाकी पार्टियों केवल इतनी चिंता है कि दो में मेरा बेटा या मेरी बेटी पार्टी पे कंट्रोल रखेगी या नहीं, रखेगा या नहीं, और सत्ता में मेरा हिस्सा रहेगा कि नहीं, बस इसके आगे किसी का कोई एजेंडा नहीं है।
Okay okay point okay okay point okay okay JMM member of parliament okay.
इसलिए मेरा, हमारा एजेंडा देश है, इनका एजेंडा पार्टी और परिवार है।
सांसद बनाम सांसद, okay Mahua Maji member of parliament JMM.
जी नमस्कार।
आपकी पार्टी को चिंता है, आपकी पार्टी को चिंता है कि आपकी पार्टी का परिवारवाद कितना आगे बढ़ेगा। बीजेपी को देश की चिंता है, इसलिए बटने और कटने की बात करते हैं।
पर बोलना चाहूँगी कि परिवारवाद की बात करते करते भाजपा खुद परिवारवादी हो गए हैं। आप पता करके देखिए कि झारखंड में यहाँ पर रघुवर दास जी के बेटे को टिकट दिया गया, पुतोहू को दिया गया, और नाम नहीं लूँगी लेकिन हमारे पार्टी से एक नेता को बुला के उन्हें और उनके बेटे को टिकट दिया गया। इसके अलावा यहाँ पर किसी की भाई, किसी का बेटा, किसी का पुतोहू, हाँ
नहीं, नाम भी ले लीजिए, पूर्व मुख्यमंत्री है चंपई सोरेन जी, आदिवासियों के बड़े नेता हैं, नाम ले लीजिए।
हाँ हाँ दिया गया, हाँ दिया गया। तो अब भाजपा परिवारवाद की बात किस मुँह से कर रही है जब भाजपा खुद ही परिवारवादियों को टिकट दे रही है?
लेकिन नहीं, वो कह रहे हैं कि दो में डेमोग्राफिक अगर बदलाव होगा, महुआ जी, डेमोग्राफिक अगर बदलाव होगा तो दो का भारत कैसा होगा?
और ऐसे जी, अब मैं डेमोग्राफी की बात भी करूँगी। हाँ, आप मुझे आप मुझे बोलने दीजिए।
अगर डेमोग्राफी में बदलाव होगा, और झारखंड के कई इलाकों में डेमोग्राफी बदलाव हुआ है
डेमो डेमोग्राफी में बदलाव आपको मैं बता दूँ, पहले मुझे बोलने तो दीजिए।
और कन्वर्जन हुआ है, हेमंत सोरेन की सरकार में बड़ा कन्वर्जन हुआ है, यह आरोप है बीजेपी का।
मैं आपको बता दूँ, आप मेरी बात पहले मेरी बात मुझे बोलने दिया जाए। सबसे पहले आप आंकड़ों को उठाकर देख लीजिए।
जी मैडम,
जिस समय यहाँ पर भाजपा के मुख्यमंत्री लगातार रहे, क्योंकि 2000 में झारखंड बना, 2024 के बीच में 17-18 साल तक भाजपा का कार्यकाल रहा, जिसमें से उस समय डबल इंजन की सरकार थी, उनके 4-5 मुख्यमंत्री रहे। आप आंकड़ों को अगर मिलान करेंगे तो उनके कार्यकाल से ही वहाँ की जनसंख्या आदिवासियों की कम हो रही है। क्यों हो रही है मैं बता रही हूँ। उन्हें मानव तस्करी के माध्यम से तरह तरह के प्लेसमेंट एजेंसियाँ या उगाए थे उनके कार्यकाल में, भाजपा कार्यकाल में सारे तस्कर यहाँ से लड़कियों को नौकरी देने के नाम पर दूसरे राज्यों में ले जाते थे, उनका हर तरह से शोषण किया जाता था। एक पन्नालाल नाम का एक ट्रैफिकर है जो पंद्रह हजार आदिवासी लड़कियों की तस्करी कर चुके थे।
ठीक है, जवाब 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 सुधांशु त्रिवेदी।
मैं मैं आपको बता रहा हूँ, ये डेमोग्राफी चेंज जो हुआ ना, ये भाजपा के कार्यकाल में हुआ है।
जी जी, ओके, ये डेमोग्राफिक चेंज आपके कार्यकाल के अंदर हुआ है सुधांशु त्रिवेदी
और दूसरी बात, अगर घुसपैठ हो रहा है तो असम के रास्ते से घुसपैठ हो रहा है, और असम के रास्ते से जो घुसपैठ हो रहा है इसे रोकने रोकने के लिए क्या कर रहा है?
जी। सुधांशु सुधांशु त्रिवेदी, ये एजेंडा आपको सूट करता है, अखिलेश यादव ने भी यही बोला अखिलेश यादव ने भी यही बोला, जेएमएम भी यही बोल रही है, ये पोलराइजेशन है।
केंद्र सरकार के अधीन है, केंद्र सरकार के अधीन है तमाम बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस।
ओके, ये पोलराइजेशन है और यही महुआ माजी भी बोल रही है, this is polarization of Bharatiya Janata Party.
बिल्कुल ये Polarisation जब भी जब भी जब भी चुनाव आता है polarisation के लिए ये धार्मिक मुद्दे उछाले जाते हैं, जानबूझकर लड़ाया जाता है।
Okay Sudhanshu Trivedi, 40 second, then Mahua Maji, then I will go to Anand Dubey and Sunil Yadav. Okay okay, ओ महुआ, महुआ जी, महुआ, महुआ जी, सुधांशु त्रिवेदी को सुन लेते हैं 40 सेकंड। सुधांशु जी,
जी हाँ,
देखिए, मैं इसमें सिर्फ झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी का एक बयान कोट करता हूं। जब उनसे कहा गया कि डेमोग्राफी चेंज झारखंड में हो रहा, तो उनके मुंह से अनायास क्या निकला, अरे हमसे कहीं ज्यादा बंगाल में हो रहा है। यानी इंडी गठबंधन के एक मुख्यमंत्री ने इंडी गठबंधन के दूसरे मुख्यमंत्री को आईना दिखा दिया। और अभी महुआ जी ने भी क्या बोला, यह समस्या तो आई है जब हमारी सरकारें थी असम में, बिल्कुल 2005 में हमारी सरकार थी।
असम के बारे में बोला है उन्होंने, मैं आपको बता रही हूँ, वो असम के बारे में बोलते हैं कि असम के रास्ते से ही वो लोग वापस आते हैं।
हाँ मैं बोल रहा हूं, अरे सुनिए मैडम, मेरी बात सुनिए,
जब भी वो आते
मैं
ए, ए, एक, एक सेकंड,
हैं
हाँ मेरी बात तो सुनिए,
एक सेकंड,
घुसपैठ होता है तो असम
आपको याद होगा
एक, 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 एक
के रास्ते से होता है।
हम 2005,
करके, एक एक करके,
और इन्हें रोकने की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की है, ना कि झारखंड सरकार की। आप जानते हैं सरकार अपना काम कर रही है, लेकिन इसे इसे केंद्र सरकार क्या कर रही है जब बॉर्डर से कोई घुसपैठ कर रहा है तो केंद्र सरकार का ही मामला है।
हाँ हाँ मैं बिल्कुल आपने बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा। मैं याद दिलाना चाहता हूं 2005, 6, 7 में हमारी सरकार झारखंड में थी, तब केंद्र में हमारी सरकार नहीं थी, डबल इंजन सरकार नहीं थी।
बिल्कुल थी,
और मैं बताना चाहता हूं आईएमटीटी जैसा भयानक कानून कांग्रेस ने ला के रखा था आसाम ने।
ठीक है तब से, लेकिन जब झारखंड में थी,
अरे भाई अपने अपने टर्न पे बोलिए, ऐसे दर्शकों के साथ न्याय नहीं होता ना, हम लोग अगर एक दूसरे पे बोलेंगे तो किसी की बात किसी को साफ सुनाई नहीं पड़ती।
मैं मैं इस पर
एक, महुआ जी
देखिए एक मैं बताना चाहता
अच्छा इस पर
अपनी टर्न पे, महुआ जी आप बहुत सीनियर हैं, आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, मेरा निवेदन है कि अपनी अपनी टर्न पे बोले तो बेहतर होगा।
हूं कि कांग्रेस सरकार के जमाने में,
महुआ जी, सुधांशु त्रिवेदी में अपना पॉइंट रख ले 40 सेकंड में, then you come in. Okay Sudhanshu ji,
अब देखिए मैं बताता हूं, आईएमडीटी एक्ट कांग्रेस के जमाने में बना था, जिसका मतलब जानते क्या था? अगर कोई विदेशी घुसपैठिया आपके बगल में रह रहा है और आप ये कहें कि ये बांग्लादेशी है, तो अब आप साबित करिए बांग्लादेश से डॉक्यूमेंट लाके कि वो बांग्लादेशी है, आपको नहीं करना। और जब सुप्रीम कोर्ट ने 2007 में, कांग्रेस का रिजीम था, इनको कान खोल के सुनना चाहिए, जब आईएमडीटी एक्ट को क्वैश किया तो उसने ये लिखा है कि ये भारत पर विदेशी आक्रमण के समकक्ष था, it amounts to external aggression over India. और उसके अगेंस्ट भी कौन गए थे? सर्बानंद सोनोवाल उस समय सांसद थे, गए थे, जो हमारे बाद में मुख्यमंत्री बने। तो बिल्कुल सही बात है महुआ जी की बात। आसाम के रास्ते होता था, आसाम के गवर्नर ने कहा उन दिनों ऑन एन एवरेज 5000 लोग क्रॉस करके आते थे और बाउंड्री तक डिफाइंड नहीं थी भारत और बांग्लादेश के बीच में। मोदी जी की सरकार ने आके लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट किया, डिफाइन किया और अब उसके ऊपर कांटे की बाढ़ भी लग रही है।
लेकिन, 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 लेकिन देखिए,
मगर अफसोस की बात है, जब से घुसपैठ कम हो गया है, कई दलों के दिलों में कांटे चुभने लगे हैं कि उनका वोट बैंक कम हुआ है।
आप इतिहास की बात कर रहे हैं तो मुझे भी इतिहास बोलने दीजिए, मुझे भी अमीश जी, मुझे भी इतिहास बोलने दीजिए।
और आज भी मैं एक वाक्य कह दूं, एक वाक्य, एक वाक्य पूरा
ठीक है, मैं आपको मौका दे रहा हूं Mahua, Mahua I give
अमीश जी अब मेरी
कर दूं,
you a chance, Mahua I will give you a fair chance.
बारी है
Sudhanshu अपनी बात को कंप्लीट कर ले, I will give you a fair chance.
एक,
जी।
एक वाक्य पूरा कर और कौन इन घुसपैठियों के दम पे सत्ता पाता है, मैं दर्शकों से कहना चाहता हूँ, हाल में संपन्न लोकसभा चुनावों में सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड किस कॉन्स्टिट्यूएंसी में है?
Sudhanshu 10 seconds.
वो असम की धुबरी सीट पर कांग्रेस के रकीबुल हसन दस लाख पच्चीस हजार से जीते हैं। और असम में किसी से भी पूछ लिए जाके आम जनश्रुति की भाषा में धुबरी को मिनी बांग्लादेश कहा जाता है। और यह पिछला चुनाव एकमात्र चुनाव था जिसमें शशि थरूर ने बांग्लादेश के अखबार डेली स्टार में आर्टिकल लिखा कि मोदी हैज टू गो। चुनाव भारत में हो रहे थे, बांग्लादेश में क्यों लिखा? अब समझ में आता है, बांग्लादेश के अखबार में आर्टिकल लिखा मोदी हैज टू गो। और जहाँ बांग्लादेशी घुसपैठ सबसे ज्यादा जिस जिले में है वहाँ दस लाख पच्चीस हजार से, यानी राहुल गांधी के तीन गुने से जीते। अब यह दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है कि किसको घुसपैठियों से प्यार है और किसको घुसपैठियों से तकरार है।
जी ठीक है, ओके महुआ माजी, महुआ माजी, मेक your point.
हाँ, अब मैं कहती हूँ, आपने आपने इतिहास सुना है तो मैं भी सुना दूं कि आपको पता होगा कि असम में झारखंड के झारखंड के बहुत सारे आदिवासी हमारी बहनें, हमारे भाई लोग वहां पर तीन चार जनरेशन से रह रहे हैं।
Audio boost करिए महुआ जी का। जी।
उनको ले जाया गया था कभी वहां चाय बागान बनाने के लिए। कठिन परिस्थितियों में उन्होंने सांप बिच्छू के बीच में काम करके वहां का चाय बागान बनाया। चार पीढ़ी से वहां संघर्ष कर रहे हैं। असम की इकोनॉमी में उनकी बहुत बड़ी भूमिका है। ये लगातार वहां स्पेशल ट्राइब का दर्जा की मांग कर रहे हैं। खूनी संघर्ष हो रहा है वहां। हमारी एक आदिवासी बहन को बहुत ही निर्वस्त्र करके जिस तरह से जलील किया गया, उसके लिए कोई चिंता नहीं है। और वही असम के मुख्यमंत्री झारखंड आते हैं हमें पाठ पढ़ाने के लिए, हमारे मुख्यमंत्री को, कि हाँ आदिवासियों के साथ न्याय हो। अरे पहले तो अपने राज्य में रहने वाले झारखंड के आदिवासियों के साथ आप न्याय करो, उनकी मांग को पूरी करो। वहां खूनी संघर्ष हो रहा है, उनके साथ लोकल लोग क्या जघन्य अपराध कर रहे हैं ये आपको पता होगा निश्चित रूप से।
लेकिन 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 महुआ जी, महुआ जी, महुआ जी, with all due respect, Mahua ji, Mahua ji, with all due respect, क्या आपको लगता नहीं है कि आबादी असंतुलन और धर्मांतरण एक बड़ा मुद्दा है, चाहे वो असम हो, चाहे वो बंगाल हो और अब झारखंड भी?
तो आप जब इतिहास कह रहे हैं तो पहले आप अपने राज्य को सुधारिए, फिर झारखंड में आके यहाँ के इंटरनल मैटर में इंटरफेयर कीजिए।
आदिवासियों की जमीन पर वहां पर बांग्लादेशी घुसपैठिए कब्जा कर रहे हैं, उनकी बेटियों के साथ जबरन विवाह कर रहे हैं।
तो फिर बॉर्डर से अगर मान लीजिए कि बॉर्डर एरिया से कोई प्रवेश कर रहा है तो ये रोकने की जिम्मेदारी तो आपकी थी ना।
ये शिकायतें हैं, ये दिक्कतें हैं, ये परेशानी है। गांव के गांव, गांव के गांव में ये समस्या आ रही है, जो ग्राउंड रिपोर्ट्स आ रही हैं वो बहुत स्केरी है।
बॉर्डर एरिया से अगर कोई प्रवेश कर रहा है, देखिए बॉर्डर से जो अगर वो बॉर्डर से अंदर आ रहे हैं तो ये रोकने की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की है, वो इस्तीफा दे रहे।
पहले क्या आ चुके हैं मैडम?
जब आप नहीं रोक पा रहे हैं, अपने देश की सुरक्षा नहीं कर पा रहे हैं, तो आप कैसे कैसे वो प्रवेश कर रहे हैं? केंद्र से अगर आ, केंद्र की जिम्मेदारी होती है कि एक देश के बॉर्डर की सुरक्षा करना, आपका बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस क्या कर रहा है, वो देश के अंदर प्रवेश कैसे कर रहा है, ये आपकी जिम्मेदारी है।
जी जी, ओके ओके ओके, ठीक है, आपने एक पॉइंट को रखा। मैं मैं सुधांशु त्रिवेदी के बाद आता हूं, फिर पूना तहसीन और सुनील यादव और बृजमोहन श्रीवास्तव, आनंद दुबे इंतजार कर रहे हैं।
आप स्टेट के मध्य नहीं मार सकते हैं, आप यहाँ के मुख्यमंत्री को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते हैं।
सुधांशु 30 सेकेंड, ये तो केंद्र की जिम्मेदारी है, आप अपना पलड़ा झाड़ना चाहते हैं इससे, स्ट्रेट पॉइंट, और बटेंगे और कटेंगे पे राजनीति करना चाहते हैं।
नहीं, महुआ जी ने बिल्कुल सही कहा, केंद्र की जिम्मेदारी है। जब से जब से हमारी सरकार आई है घुसपैठ रुक गई है, वरना उससे पहले क्या बेहिसाब घुसपैठ होती थी। ये असम के राज्यपाल ने 2006, 7, 8 में कहा कि प्रतिदिन 5000 लोग आते थे। इसीलिए हम ये कहना चाहते हैं कि बिल्कुल आपने बात ईमानदारी से कही, और एक और मैं फैक्ट दर्शकों के सामने रखना चाहता हूं, भूल जाइए राजनीति को, अगर आदिवासी क्षेत्रों में, वनवासी क्षेत्रों में बगैर धर्मांतरण के मोटिव के किसी संगठन ने काम किया है तो वह है वनवासी कल्याण आश्रम, जो आरएसएस का संगठन है, जिसने झारखंड, छत्तीसगढ़, नॉर्थ ईस्ट, उड़ीसा, स्वामी लक्ष्मणानंद सरस्वती की हत्या 2008 में आपको याद होगी, अनेक लोगों ने प्राण न्यौछावर किया, अन्यथा सारे आदिवासी कन्वर्ट हो गए होते इन 40-50 सालों में कांग्रेस ने जिस ढंग की नीति अपनाई थी। तो राजनीति से परे रख के आत्म, आत्मोत्सर्ग के भाव से, शुद्ध निष्ठा के भाव से, शुद्ध आदिवासियों की सेवा के भाव से अपनी जान जोखिम में डाल के काम करने का काम किया तो वनवासी कल्याण आश्रम में, और आज भी एक एकल विद्यालय चला रहे हैं तो वो लोग चला रहे हैं।
जी जी, you made your point, you made your point, okay. Sudhanshu, you made your point, okay. Sudhanshu ji, you made your point, okay. Okay, मैं मैं सीधा चर्चा में लेके आना चाहता हूं सुनील यादव को, और सुनील यादव का अलायंस है आनंद दुबे की पार्टी से, और मैं दोनों से ये सवाल पूछता हूं। अबू आजमी ने बोला हम सब, हम अभी दो हैं, हमें छह आठ एमएलए और चाहिए, और जिस दिन अखिलेश भाई आठ एमएलए हो गए ना, किसी की मां ने दूध नहीं पिया जो मुसलमान की तरफ आंख उठा के देख सके। सुनील यादव,
जी जी। देखिए अमीश भाई, मैं लगातार आपकी डिबेट सुन रहा हूं।
मतलब उन्होंने कह दिया ये छह आठ एमएलए होंगे तो मुसलमान ही होंगे। मतलब आप कहते हैं और आप लोग आरोप लगाते हैं कि बीजेपी हिंदू मुसलमान कर रही है चुनाव के अंदर।
मैं बोलूं?
बिल्कुल सर,
एक तो मैं सुन रहा था बीजेपी के प्रवक्ता ने बात रखी कि उनका एजेंडा देश है। सुधांशु भाई, आप अधूरी बात कह रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का एजेंडा देश को लूटना है, देश के संसाधनों को बेचना है, जो पिछले लगभग साढ़े दस ग्यारह सालों से आप लोग कर रहे हैं। दूसरी बात, एक आपने बहुत अच्छा उदाहरण दिया, हम लोगों के गांव में भी कहा जाता है कि लकड़ी अगर अलग-अलग होगी तो कोई भी तोड़ देगा, एक होगी तो नहीं टूटेगी। वही पीडीए जिसको माननीय अखिलेश यादव जी ने एक कर लिया, अब आपकी आरएसएस, आपकी बीजेपी, आपकी मोदी सरकार और योगी सरकार से अब नहीं टूट रही है। और किसको कहते हैं कटोगे तो बटोगे? हिंदू को तो कहते नहीं, क्योंकि आप हिंदुओं में ओबीसी को तो हिंदू मानते नहीं हैं, दलित को हिंदू मानते नहीं हैं, आदिवासी को हिंदू मानते नहीं हैं। और अगर हम बात मान भी ले कि आप मानते हैं, तो योगी आदित्यनाथ जी का इतिहास उठाकर देखिए, जिस दिन से उन्होंने शपथ ली है, उत्तर प्रदेश में पिछड़ों का आरक्षण छीनना, उन दलितों का आरक्षण छीनना, उनके बच्चों के भविष्य के साथ खेलना, उनका सुख छीन लेना, उनकी चैन छीन लेना, ये किसके, ये किसका काम है?
ठीक है, लेकिन लेकिन मेरे मेरे प्रश्न का जवाब सुनील यादव आया नहीं।
नहीं नहीं, मैं, मैं आ रहा हूं, मैं उसी पे आ रहा हूं भाई।
सुनील यादव मेरे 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 प्रश्न का जवाब नहीं आया।
भाई, भाई मुझे अगर देखिए अमीश भाई मुझे मौका देंगे, आपने सुधांशु भाई को 40 मिनट, 40 सेकंड एक, 40 सेकंड एक, 40 सेकंड एक, 10 सेकंड एक, 30 सेकंड और 10 सेकंड एक दिया है, तो कम से कम नहीं नहीं ठीक है, मैं मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं।
महुआ माजी को भी डेढ़ मिनट एक, दो मिनट एक, चालीस सेकंड एक और फिर चालीस सेकंड।
देखिए देखिए आप समझिए कि भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुसलमान कर रही कि नहीं कर रही। अब तो मुझे लगता है कि आप तो देश के बड़े पत्रकार अब जान गए होंगे बहराइच का दंगा किसने कराया, बीजेपी ने कराया। योगी सरकार का प्रायोजित दंगा था बहराइच का दंगा।
मैं नहीं, वो दंगा, वो आप कह रहे हैं कि वो बीजेपी ने कराया, मैं तो आपसे पूछ रहा हूं कि ये अबू आजमी ने जो बयान दिया इसके ऊपर आपकी प्रतिक्रिया क्या है, मैं उस पर आपकी प्रतिक्रिया लूंगा।
नहीं, अरे अरे क्या बात कर रहे हैं,
लेकिन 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 मुझे एनडीए के एनडीए के एक और घटक दल के पास भी जाऊंगा मैं, लेकिन
मैं आ रहा हूं, पहले ये तो पहले पहले नहीं मैं उस पर आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, पहले ये तो बता दूं देश को कि देश में दंगे कौन करा रहा है हिंदू मुसलमान के नाम पे।
नहीं, पर यहां पर तो बीजेपी ने तो कही बात, लेकिन क्या एनडीए की तरफ से, मेरा प्रश्न है क्या एनडीए की तरफ से कहीं से बयान आया?
अगर योगी आदित्यनाथ जी ने संविधान की शपथ ली है, संविधान की शपथ लेने वाला मुख्यमंत्री, अगर मुख्यमंत्री ये कह दे या नहीं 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 सवाल ये नहीं है। देखिए अमीश भाई, आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, आप दंगे जैसे इशू पर अगर आप भागेंगे,
किसी की मां ने दूध नहीं पिलाया जो मुसलमान की तरफ उठा, आंख उठा सके, ये कहा अबू आजमी ने, छह आठ एमएलए आ जाए हमारे तो।
नहीं नहीं नहीं, मैं तो ये कह रहा हूं इस देश में किसी के प्रति भी कोई आंख नहीं उठा सकता।
पर उन्होंने तो देश में किसी की बात नहीं करी ना, उन्होंने तो महाराष्ट्र में मुसलमान की बात करी सिर्फ।
हम तो ये कह रहे हैं पीडीए मजबूत रहेगी तो योगी सरकार दंगा नहीं करा सकती, बीजेपी दंगा नहीं करा सकती, किसी का घर नहीं जला सकती, हॉस्पिटल नहीं जला सकते।
ओके ओके ओके, लेकिन देखिए आपने मेरे प्रश्न का जवाब नहीं दिया। ओके देखिए, एक आपत्ति है बृजमोहन श्रीवास्तव कि बटेंगे और कटेंगे जो है वो डिवाइड एंड रूल है, लेकिन जब एक नेता और अघाड़ी का घटक दल ये बात कहता है तो वो हिंदू मुसलमान नहीं कर रहा, वो आप लोग समझ रहे हैं। एनडीए कह रहा है कि इससे ज्यादा क्या घोर तुष्टिकरण की बात होगी जो समाजवादी पार्टी, शिवसेना और कांग्रेस का गठजोड़ कर रहा है। वो कह रहे हैं कि ये सपा की लाइन नहीं है, ये पूरी की पूरी अघाड़ी की लाइन है इस चुनाव में।
अमी अमीश जी, हरियाणा की हार ने विपक्ष को इतनी तो, इतनी बुरी तरह से प्रभावित किया है कि उन्होंने हर मुद्दे पर आदरणीय प्रधानमंत्री जी को ही टारगेट पे लिया है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा क्या? उन्होंने देश, जब देश का प्रधानमंत्री कोई बात कहते हैं तो पूरे पूरे देश के लिए कहते हैं। वो एक अरब पचास करोड़ लोगों के लिए अपनी बात कह रहे थे और उनका सीधा मतलब यह था कि पूरे मुल्क को एक होना चाहिए। अगर हमारा मुल्क बटेगा, अगर हमारे मुल्क में बट विचारधाराओं को लेकर या जाति और धर्म को लेकर अगर बंटवारा होगा तो उसका पूरा फायदा जो दूसरे लोग हैं, जो दूसरे मुल्क हैं, वो उठाएंगे। लेकिन मेरे विपक्ष के जो साथी हैं वो इतने ज्यादा कुंठाग्रस्त हो गए, इतने संकीर्णता के साथ प्रधानमंत्री जी के बयान को लेते हैं, उनको ऐसा लगता है ये सारी बात सिर्फ उनके लिए कही गई है। मैं फिर एक बार कह दूं, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी किसी भी धर्म और किसी भी मत के आधार पर अपनी बात नहीं कहती है। हम लोगों का बहुत स्पष्ट सोच है कि देश के सारे लोग एक हैं और यही बात आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने अपने उस पर कही है। लेकिन इनके दिमाग में सिर्फ यही बात चल रही है। क्यों? क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि इसी मुद्दे के ऊपर चुनाव हो, इसी मुद्दे पे देश के अंदर बंटवारा हो और इन्हीं मुद्दों को लेकर देश के अंदर लगातार चर्चा बन, चर्चा होती रहे।
जी जी जी।
आप देखिए अभी 20 तारीख को हमारे देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने चंडीगढ़ में एनडीए के मुख्यमंत्री और डिप्टी चीफ मिनिस्टर्स का एक कॉन्क्लेव रखा। उस कॉन्क्लेव में उन्होंने मुद्दा क्या डिस्कस किया कि अभी हमारे 75 साल हो रहे हैं, आने वाले 25 सालों के लिए देश में क्या होना चाहिए, देश के विकास के लिए क्या होना चाहिए, एक आम आदमी के लिए क्या हमको करना है, वो इन मुद्दों पे चर्चा कर रहे हैं, वो इस मुद्दे पे योजना बना रहे हैं। वहीं हमारे विपक्ष के साथी क्या बोल रहे हैं, इन्हीं मुद्दों को लेकर वो जाति बंटवारे की बात कर रहे हैं, वो जाति जनगणना की बात कर रहे हैं, वो धर्म और जाति के नाम पर प्रधानमंत्री का बयान को मिस इंटरप्रिटेट कर रहे हैं। मैं ये कहना चाहता हूं कि अभी इनके करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि देश के लोगों ने भी इस बात को बेहतर तरीके से समझ लिया है कि इस देश के, इस देश के उत्थान के लिए।
ठीक है, आनंद दुबे बहुत मुस्कुरा रहे हैं, इतना हंस रहे हैं, इतना हंस खेल रहे हैं। मैं तहसीन आपके पास आऊँगा, I know you are waiting from long. Okay Anand Dubey, तो बटेंगे और कटेंगे में आपको दिक्कत क्या है?
अमीश भाई नमस्ते। अमीश भाई नमस्ते।
जी।
क्या जमाना आ गया, क्या विश्लेषण ब्रिज भाई, बृजमोहन भाई साहब ने किया, इसीलिए हंसी आ गई। अरे जो बांटते हैं, जिनको बांटने में मजा आता है, दो बड़ी पार्टियों को महाराष्ट्र में बांट दिया, राष्ट्रवादी को दो जगह बांट दिया, शिवसेना को दो जगह बांट दिया और राज कर रहे हैं। वो आज मुंबई में योगी आदित्यनाथ जी का पोस्टर लगा के कह रहे हैं कि बटेंगे तो कटेंगे। बृजमोहन भाई, इस हिसाब से तो पोस्टर में मोदी साहब होने चाहिए थे और भारत देश का नक्शा होना चाहिए था, क्योंकि आप तो कह रहे हैं कि भारत देश बटेगा तो विदेशी लोग हंसेंगे, इसके लिए मुझे हंसी आई। इसी पर मुंबई जनता क्या कह रही मालूम है? न बटेंगे न कटेंगे, आपके तानाशाही रवैये के खिलाफ डटेंगे, आपका जो अहंकार है वो घटेंगे और जनता इस पूरे चुनाव में आपको ऐसा जवाब देने वाली है कि आप कहीं के नहीं रहेंगे। इसके लिए ये जो पोस्टर है उसको हटा लिया गया। बीजेपी की बड़ी किरकिरी हो रही थी सुबह से, अभी आनन फानन में उस पोस्टर को हटा लिया गया, क्योंकि मुंबई की जनता को विकास पसंद है, महाराष्ट्र की जनता साधु संतों की नगरी है, यहाँ पर लोग एक दूसरे के साथ प्रेम मोहब्बत में रहते हैं।
बड़ी खबर आ रही है, एमवीए में अघाड़ी में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हो गया है। 100 110 पर कांग्रेस, 100 110 पे शिवसेना उद्धव गुट और 70 सीटों पर लगभग लगभग एनसीपी शरद राव पवार गुट लड़ेगा चुनाव, ऐसी खबरें मिल रही हैं। और बाला साहब थोराट होंगे कांग्रेस के पॉइंट पर्सन नाना पटोले को। नाना पटोले अब सीट शेयरिंग में डील नहीं करेंगे। उद्धव ठाकरे की पार्टी की यह डिमांड थी जिसको शायद मान लिया गया है। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है, नाना पटोले डील नहीं करेंगे, यानी कांग्रेस को पीछे हटना पड़ा है। यह बड़ी खबर इस समय आ रही है।
आ, मैं सीधा रुख करता हूँ तहसीन पूनावाला का। तहसीन पूनावाला बराबर बराबर की सीटों पर लड़ेगी कांग्रेस और शिवसेना, सूत्रों के हवाले से यह खबर आ रही है। हालाँकि कांग्रेस का एक बड़ा खेमा इससे नाखुश है, सूत्र यह भी कह रहे हैं एक बड़ा खेमा नाखुश है क्योंकि उन्हें यह लग रहा है कि हमारी हिस्सेदारी ज्यादा बनती है। Okay Tehseen Poonawalla, quick reaction on this.
Amit ji, thank you आपके शो में शिरकत करने का मौका मिला। मैं सूत्रों पर नहीं जाता हूँ, इतना मैं आपको कहता हूँ कि महाराष्ट्र में एमवीए की सरकार आ रही है। कांग्रेस, शिवसेना और राष्ट्रवादी कांग्रेस शरद पवार ग्रुप सब मिलकर साथ में लड़ेगी चुनाव। और नाना पटोले जी कांग्रेस के सबसे बड़े नेता महाराष्ट्र के अंदर एक ओबीसी नेता है।
लेकिन नाना पटोले को तो सीट शेयरिंग के फॉर्मूले से बाहर कर दिया गया है। वो आपके बड़े नेता है लेकिन वो बाहर है।
सूत्र कह रहे हैं, ये सूत्र कह रहे हैं, ये सूत्र, वो भी बहुत बड़े नेता है, लेकिन ये सूत्र कह रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं नाना पटोले जी और बाला साहेब पटोले।
बाला साहब थोड़ा डील कर रहे हैं। अच्छा सीट, अच्छा सीट में कौन, आप क्या कहना चाहते हैं कि कांग्रेस ज्यादा सीटों पर लड़ेगी या जो सीटें मैं बता रहा हूं वही नंबर होगा?
नहीं, ये बात, ये बात, ये बात एमवीए मिलकर तय करेगा।
सेकेंड, दस सेकेंड।
लेकिन एक चीज तो है कि सबसे बड़ा जो, सबसे बड़ी जो पार्टी है महाराष्ट्र के अंदर, मेरे हिसाब से कांग्रेस पार्टी आई।
जी आनंद दुबे,
अमीश भाई दस सेकेंड। महाराष्ट्र में शिवसेना सबसे ज्यादा सीटों पर लड़ेगी, ये तय है। और कांग्रेस हमारा भाई है, वो भी लड़ेगी, लेकिन सबसे ज्यादा सीटों पर शिवसेना लड़ेगी,
अच्छा,
लेकिन तय नहीं हुआ है ये।
ये तय नहीं है अमित जी।
ये तय है, ये तय है, ये आपको बता
अच्छा
ओके तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला
दिया जाएगा समय पर।
जी, अगर ये, अगर,
वो कह रहे हैं तय हो गया है कि सबसे ज्यादा सीटों पर शिवसेना उद्धव गुट लड़ेगा।
अगर ये बात तय होगी, कल आपके शो पे मैं भी आऊंगा, आनंद भाई भी आएगी, देख लेंगे कल या परसों डिक्लेयर हो जाए।
हो गई।
लेकिन जहां तक मेरी नॉलेज है, सबसे बड़ी पार्टी जो इलेक्ट होकर आएगी, सबसे बड़ी पार्टी जो इलेक्ट होकर आएगी, मुझे जो लगता है वो कांग्रेस, चाहे कितने भी सीट पर लड़े।
बिल्कुल देख लेंगे, बिल्कुल देख लेंगे।
देखिए, आपको एक चीज समझना होगा, शिवसेना उद्धव ठाकरे जी का जो वोट बैंक है वो कांग्रेस का वोट बैंक है, वो लोग उसको, उनको वोट कर रहे हैं। तो लेकिन अगर फिर भी वो सबसे ज्यादा सीट पर लड़ना चाहती है, अच्छी बात है, अपनी बात रखे, इसमें कोई गलत बात
और हम लोग आसमान से आए हैं तहसीन भाई, हम लोग विदेश से आए हैं,
नहीं, नहीं, हम साथ में लड़ेंगे ना। नहीं, नहीं, साथ में लड़ेंगे ना मेरे भाई, साथ में लड़ेंगे
नहीं, पर मतलब उनका कहने का तात्पर्य है, तहसीन आपका कहने का तात्पर्य यही है कि मुस्लिम वोट जो एक मुश्त
साथ में लड़ेंगे और डटेंगे।
बिल्कुल।
शिवसेना उद्धव गुट को मिला वो कांग्रेस की वजह से मिला, सपा की वजह से मिला।
मुस्लिम और दलित, मुस्लिम और दलित, मुस्लिम और दलित, मुस्लिम और दलित, पर खास करके मुसलमान वोट। क्योंकि देखिए एक चीज है, मैं एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ सीटें कौन, ऑफकोर्स है
तो हमारा कोई वोट ही नहीं है, हमारा जो हिंदू वोट है वो कहां चला गया?
आपका वोट तो शिंदे के पास
नौ सीट क्या
बीजेपी,
चला गया ना।
आसमान से आई है?
अरे आपका वोट
अमीश जी चल पड़ी,
ये नौ सीट आसमान से आई है?
तो शिंदे गुट के पास गया ना।
अमीश जी चल पड़ी।
बिल्कुल मैं एक चीज कहना चाह रहा हूँ,
पर इसको आप एनालाइज भी करिए आनंद दुबे, आपका वोट तो शिंदे गुट के पास गया है।
अरे बीजेपी 28 पे लड़ी और 9 पे आ गई।
देखो
अमीश भाई, बीजेपी 28 लड़के 9 पे आ गई, उनका हिंदू वोट खिसक के हमारे पास आ गया। हम 21 लड़के 9 पे आए
नहीं,
ये अच्छी बात है,
हैं, नया चुनाव चिन्ह नया नाम लेकर।
ऐसा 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 नंबर्स में नहीं दिख रहा।
बीजेपी का कमल छीन लो तो दो सीट भी नहीं आएगी।
Okay okay Tehseen, Tehseen you are a key,
अच्छी बात है आनंद भाई, मैं आनंद भाई को बधाई देता सरकार एनडीए की बनेगी। मेरे हिसाब से मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ, ये मेरी व्यक्तिगत राय कि कांग्रेस का मुख्यमंत्री बने, किसी कोई भी मुख्यमंत्री बने, महाराष्ट्र प्रगति करनी चाहिए।
ठीक है, वो तो एक बात हो गई, लेकिन देखिए सुधांशु भी कुछ कहना चाह रहे हैं, बृजमोहन श्रीवास्तव भी कुछ कहना चाह रहे हैं।
अमी अम,
सुधांशु त्रिवेदी, ये बात फैक्ट है कि मुस्लिम वोट इस पर एक बड़ा चंक जो है वो सपा और कांग्रेस की वजह से शिवसेना उद्धव गुट को पड़ा, Mumbai में खास तौर पर।
अमीश जी।
देखिए, आपके इस शो पर इन दोनों ही पार्टी के प्रतिनिधियों के मुंह से कहते कहते जो दिल की आरजू लबों पे आई है, उसने बता दिया है कि राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान के अंदर एक बहुत बड़ी समस्या है। राहुल अमीश जी, जानते क्या है? उस मोहब्बत की दुकान में मजनू कई हैं और लैला एक है। ये वही एक वाला वोट बैंक है जिसने पूरे इंडी गठबंधन को एक किया था और सारे मजनू उस लैला को अपनी तरफ करने के लिए लगे हैं, तो सबको उसी वोट बैंक पे लड़ना है, सबको वही वाली सीटें चाहिए।
ये लैला कौन सी है जिसका जिक्र अबू आजमी कर रहे हैं?
और Mumbai में भी अब शिवसेना को भी वही सीटें चाहिए।
ये लैला कौन सी है जिसका जिक्र अबू आजमी कर रहे हैं?
मैं बता रहा हूं, अभी बता रहा हूं, नहीं नहीं मैं बता रहा हूं, स्पष्ट बता रहा हूं, अभी सुनिए तो। एक कहावत होती है, रजिया फंस गई गुंडों में। मैं यहां गुंडा शब्द नहीं प्रयोग करना चाहता हूं। रजिया फंस गई इंडिया में, इंडिया गठबंधन में वो वोट बैंक फंस गया है। और ये वही वाला वोट बैंक है अमीश जी, जिसके बीच में ऐसा भाईचारा होता है। इन दोनों में जानते कैसा प्रेम है? ये दोनों जब गले मिलते हैं तो ऐसा लगता है कि अलाउद्दीन खिलजी अपने चचा जलालुद्दीन खिलजी से गले मिल रहा है और दोनों के दिल में तमन्ना कौन एक दूसरे को निपटा के पूरी गद्दी हथिया ले। देखिए तहसीन भाई के भी मुंह से निकला, सबसे बड़ी पार्टी तो हम ही बनेंगे। आनंद भाई ने कहा सबसे ज्यादा सीटें हम लड़ेंगे, यानी गद्दी की लड़ाई है। वही तो मैंने कहा अलाउद्दीन और जलालुद्दीन वाला प्रेम है।
जी
इसलिए मैं कहना चाहता हूं बहुत साफ कि किस वोट
अमीश भाई दस सेकेंड,
आनंद, आनंद
बैंक के लिए
अमीश भाई दस सेकेंड।
दुबे, आनंद दुबे, पंद्रह सेकंड दिए आपको, दस सेकंड को पंद्रह सेकंड दिए।
समस्या है, वही जिसने जोड़ा था वही
ये अबू आजमी जो कह रहे
हम तो,
वही
हैं, जो
हम तो कह रहे
आपस में
आपका गठबंधन
हैं कि
तनाव की बात हो।
का हिस्सा है, वो कह रहे हैं कि हम अभी दो हैं, हमें छह आठ एमएलए और चाहिए, और जिस दिन आठ एमएलए हो गए ना, किसी की मां ने दूध नहीं पिलाया जो मुसलमान की तरफ आठ आंख उठा के देख सके।
हम,
ये भी आप ही के गठबंधन का हिस्सा है ना।
अमीश भाई हम तो कह रहे हैं कि हम बड़ी पार्टी हैं, हम ज्यादा सीटों पर, अरे सुनिए ना एक मिनट, उस पर भी आ रहा हूं।
अब कौन हिंदू मुसलमान कर रहा है?
हम तो कह रहे हैं कि हम बड़ी पार्टी, हम ज्यादा सीटों पर लड़ेंगे, लेकिन महायुति की हालत तो ये है कि 288 में से 160 पे अकेले बीजेपी लड़ रही है, और वो जो दोनों पार्टियां तोड़ के आई हैं उनके हाथ में झुंझुना है, कोई 50-60 कोई 30-40। तो वहां पर देखिए किस प्रकार लोकतंत्र है। और रही बात अबू आजमी के बयान की, तो सरकार में केंद्र में ये बैठे हैं, राज्य में ये बैठे हैं, आपको लग रहा है कोई बेतुका बयान है तो कार्रवाई करिए उस पर, हम ये करिए।
लेकिन गठबंधन में आपके वो बैठे हैं, लेकिन गठबंधन में वो बैठे हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है? सरकार तो अपना काम करेगी जो सरकार को करना चाहिए, लेकिन सबको स्वतंत्र है अपनी बात रखने के लिए।
अरे भाई गठबंधन नहीं, नहीं नहीं नहीं, गठबंधन देखिए, गठबंधन में, गठबंधन में उनके पास दो सीटें हैं, गठबंधन में उनके पास दो Seat हैं।
आपके गठबंधन का हिस्सा है। आर यू विद स्टेटमेंट और you are against the statement? Make your point.
उनके पास दो सीट है, वो दो से बढ़ के एक दो और मांग लें तो हम उस पर विचार करेंगे। वो बारह मांगे, वो दस मांगे, वो कहें कि दस मुसलमान और आ जाएँ तो मुसलमान मजबूत हो जाएँगे। ये उनकी पार्टी की सोच है। सुनील साजन बैठे हैं, उनसे पूछिए।
आपकी सोच क्या है?
हमारी पार्टी का तो एक ही एजेंडा है, महाराष्ट्र को विकास की धरती पे ले जाना है, विकास को महाराष्ट्र को विकास की राह पे ले जाना है, महाराष्ट्र की धरती को विकास की राह पर ले जाना है, महाराष्ट्र के
अरे आपके गठबंधन का नेता है वो, आपका स्टैंड क्या है?
अरे
नौजवानों को रोजगार देना है, यहाँ के किसानों की आय दुगनी तिगुनी करनी है, माताओं बहनों को सुरक्षा देना है, सशक्तिकरण करना है, शक्ति कानून लाना है।
नहीं, पर ये तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला जो जो अबू आजमी ने बोला कांग्रेस उसके साथ खड़ी है, लेकिन शिवसेना उद्धव गुट उसके साथ खड़ा हुआ दिखाई नहीं दे रहा। इस कार्यक्रम में तो नहीं खड़ा हुआ दिखाई दे रहा, या बोलना नहीं चाह रहा, वो दिल से साथ है या सामने से दिखना नहीं चाहता, लेकिन वोट चाहता है।
नहीं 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 जो नहीं नहीं आनंद भाई ने जो कहा, मैं नहीं नहीं आनंद भाई ने जो आनंद भाई मैं बोल दूं, आनंद भाई, आनंद भाई अगर आप मेरी भी आप सीटें तो ले रहे हो, टाइम तो मत लो, बट मजाक मजाक
अभी इतना एक्सरे करिए अमीश भाई, ये साइंस की बात है, मैं कहाँ से बताऊँ, दिल से हूँ नहीं हूँ। बोलिए
जी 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 जी,
कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ मेरे भाई से।
वो कह रहे
नहीं नहीं जो
अमीश जी, अमीश जी,
हमारी सीटें भी ले रहे हो, हमारा टाइम भी ले रहे हो। ओके,
मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ भाई से, लेकिन सुनिए आनंद भाई से
अरे मजाक मजाक में बड़ी बात बोल दी आपने। आप खुद महाराष्ट्र पुणे से आते हैं भाई।
नहीं नहीं मेरे भाई और, और मैं आज मुंबई में हूँ, लेकिन मैं बिल्कुल आनंद भाई से इस बात पे इत्तेफाक रखता हूँ। महाराष्ट्र के लोग सिर्फ एक ही चीज चाहते हैं कि ये जो खो, खोखे की सरकार है ये जाए, और जो एक्चुअल सरकार है जिन्होंने महाराष्ट्र का विकास किया है, जो महाराष्ट्र की जीडीपी को बढ़ाए, वो चाहते हैं।
ठीक है,
इन सारे कंट्रोवर्सीज के लिए कोई जगह नहीं है महाराष्ट्र की राजनीति।
ओके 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 ओके, मैं रुक करता हूं सुनील यादव का, और बृजमोहन श्रीवास्तव भी कुछ कहना चाह रहे हैं। बृजमोहन श्रीवास्तव रिस्पॉन्ड, आप काफी देर से हाथ खड़ा कर रहे हैं, प्लीज।
<laughs> जी, मैं ये कहना चाह रहा था कि आईएनडीआईए की जो एकता है वो सूडो एकता है, छद्म एकता है। जैसे ही ये मुद्दा आता है कि मुख्यमंत्री का दावेदार कौन होगा, वैसे आप देखिए कि कैसी छटपटाहट होती है और एक दूसरे के ऊपर आरोप लगने लगते हैं। अभी हम लोगों ने आपके चैनल पे देख लिया कि किस प्रकार से इन्होंने एक दूसरे को नीचा दिखाने का काम किया है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि महाराष्ट्र की जनता इस बात को भी देख रही है, महाराष्ट्र की जनता इस बात को भी देख रही है कि आईएनडीआईए के ये जो तीनों दल हैं ये आपस में किस प्रकार से बात करते हैं और किस प्रकार से एक दूसरे को काटने का काम करते
अरे कोई नीचा नहीं, हम भाई हैं।
जी जी जी, सुनी सुनी जी, सुनील यादव कुछ कहना चाह रहे हैं।
हैं। उन्हें ये बात मालूम है कि हम लोग
सुनील यादव, देखिए अखिलेश जी ने कहा यह नारा जानबूझकर योगी जी से बुलवाया गया है क्योंकि उनकी छवि ही ऐसी है। अबू आजमी कह रहे हैं कि छह आठ एमएलए होने चाहिए, तो फिर किसी की मां ने दूध नहीं पिलाया जो मुसलमान की तरफ आंख उठाकर देख सके, तो छवि किसकी कैसी है?
देखिए मैं मैं अमीश भाई, मैं बिल्कुल क्लियर कट कर रहा हूँ। अबू आसिम आजमी साहब ने जो बात कही है कि जैसे ही हम दो से छः आठ हो जाएँगे समाजवादी विधायक, तो फिर किसी की हिम्मत किसी की तरफ आँख उठा के देखने की नहीं है, न महिलाओं की तरफ, न गरीब की तरफ, न मुसलमान की तरफ, न व्यापारी की तरफ, किसी की तरफ नहीं। और हम तो एक बात बिल्कुल क्लियर कहते हैं भाई, हमारे नेता माननीय अखिलेश यादव जी ने पीडीए का नारा दिया, हम तो कह रहे हैं आपके कार्यक्रम में वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा। हम तो पीडीए को इकट्ठा कर रहे हैं और इंडिया गठबंधन भी है, इंडिया देश भी है, दोनों इंडिया भारतीय जनता पार्टी की नफरत से, झूठ से, उनके बंटवारे से बंटने वाले नहीं है।
ठीक है,
इन्होंने कहा अमृतकाल है, अमृतकाल किसका है? पिछड़ों का तो अमृतकाल है नहीं देश में, दलितों का तो अमृतकाल है नहीं, आदिवासियों का तो अमृतकाल है नहीं, मुसलमानों का तो अमृतकाल है नहीं, चंद उद्योगपति और चंद बिरादरियों
बंटवारा इन लोगों का दिख रहा है, आरोप हम लोगों पे लग रहा है।
ठीक है।
का अमृतकाल है जो सुधांशु जी की पार्टी चला रही है।
सुधां सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी जी जी, सुधांशु त्रिवेदी।
हाँ आ, मैं बताना चाहता हूँ, देखिए इन्होंने ये बात कही कि अबू आजमी ने जो बोला, शायद सुनील यादव जी सुन के भी नहीं सुनना चाहते हैं। अरे भाई वीडियो है, दिखाई पड़ रहा, वो मुसलमानों के लिए कह रहे हैं। अब जबरदस्ती आप उसमें महिला भी और वो गरीब भी और वो आदिवासी भी घुसड़े दे रहे हैं। तो मैं याद दिलाना चाहता हूं सुनील जी, 2017 के उत्तर प्रदेश चुनाव में समाजवादी पार्टी के कासगंज के प्रत्याशी, शायद उनका नाम हसरत शेरवानी था, उनका भी वीडियो अवेलेबल है। जिस दिन सपा की सरकार बन गई उस दिन किसी पुलिस वाले की हैसियत नहीं होगी कि किसी मुसलमान की तरफ आँख उठाकर देख सके। वो वीडियो भी अवेलेबल है, उसमें कोई किंतु परंतु का स्कोप नहीं है। और आपने कहा पिछड़ों का स्वर्ण काल नहीं है, तो मैं बताना चाहता हूं इस समय देश का सर्वकालीन सर्वशक्तिशाली प्रधानमंत्री जो मॉर्निंग कंसल्टेंट के द्वारा विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता हैं, वो श्री नरेंद्र मोदी ओबीसी समुदाय से हैं। और दलितों के लिए आपकी पार्टी के दिल में क्या इज्जत थी, मैं याद दिलाना चाहता हूं।
वो जन्मजात ओबीसी नहीं है। आप देश को सच बताइए ना सुधांशु जी, देश को सच बताइए कि मोदी जी जन्मजात ओबीसी नहीं है, मोदी जी जन्मजात पिछड़े नहीं है, वो राजनीतिक पिछड़े हैं, वो राजनीतिक पिछड़े हैं।
दलितों का रिजर्वेशन इन प्रमोशन अगर खत्म किया तो समाजवादी पार्टी की सरकार ने खत्म किया, और वो खत्म ही नहीं किया। सुनिए, अब बीच में डिस्टर्ब करने लगे सर, जैसे ही आई अनकंफर्टेबल फैक्ट प्रॉब्लम आ गई आपके लिए।
नहीं, मोदी जी जन्मजात पिछड़े नहीं है।
और सुनिए,
आप देश को बताइए कि मोदी जी जन्मजात पिछड़े नहीं है, राजनीतिक पिछड़े हैं।
अरे भाई क्या,
राजनीति में आने के लिए पिछड़ गए,
नहीं, ये ये
अच्छा तो अखिलेश यादव जी जो मुख्यमंत्री घर में पैदा हुए वो जन्मजात पिछड़े हैं, और जो गरीब मां की कोख से पैदा हुआ जिसकी मां ने जाके बर्तन मांजे झूठे, वो जन्मजात पिछड़ा नहीं है।
राजनीति में प्रधानमंत्री बनने के लिए वो पिछड़ गए, वो पिछड़े हुए नहीं है। नहीं नहीं, वो पिछड़े नहीं है। आप मोदी जी को जन्मजात पिछड़ा मत मानिए।
गजब की व्याख्या है समाजवाद की, अद्भुत समाजवाद है मेरे भाई, अद्भुत समाजवाद बता रहे हैं।
आप पिछड़ों का आरक्षण छीन रहे हैं, आप दलितों का आरक्षण छीन रहे हैं, आदिवासियों के खिलाफ अन्याय कर रहे हैं, मुसलमानों का उत्पीड़न कर रहे हैं, तो आप सामंती सोच के हैं।
सुनिए, अब देखिए फिर अब ये क्या तरीका है भाई, अब बीच में डिस्टर्ब करने लगे, आ गए डिस्टर्ब करने पे।
आप, आप इस बात को स्वीकार करिए कि हम संविधान नहीं मानते, हम नागपुर के विधान को मानते हैं।
नहीं, ये बड़ा बयान है सुनील यादव आपका। सुनील यादव आप कह रहे हैं कि वो जन्मजात पिछड़े नहीं है, मतलब आजादी के बाद से जो पिछड़े की श्रेणी में आए उनको आप पिछड़ा मानते ही नहीं है।
हाँ नहीं है
इसका मतलब ये क्या, ये आपने इतना बड़ा बयान दिया है, यानी आजादी के बाद से जो जो पिछड़ों की श्रेणी में आए उसको आप पिछड़ा नहीं मानते।
किसको?
इसका मायने ये है।
नहीं मानते मोदी जी जन्मजात पिछड़े नहीं, मैंने ये कहा। आप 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 क्या मेरे, मेरी बात को नकार सकते हैं अमीश भाई?
नहीं, सुनी, सुनील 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 यादव, पिछड़ा पिछड़ा होता है।
क्या मोदी जी जन्मजात पिछड़े हैं या या मुख्यमंत्री बनने के बाद पिछड़े हुए?
तो फिर आप बोलिए, नहीं नहीं, आपने बोला, आप फिर ये भी बोलिए, जो कन्वर्टेड मुस्लिम है, जो कन्वर्टेड ईसाई है, वो जन्मजात वो जन्मजात मुसलमान नहीं है, वो जन्मजात ईसाई नहीं है, ये तो कोई नहीं बोलता, लेकिन पिछड़ों में बोलेंगे कि जन्मजात नहीं है।
हम कह रहे हैं आप हम आप नहीं नहीं अमीश भाई अमीश भाई अमीश भाई अमीश भाई अमीश भाई, आप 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 हमारी जानकारी
Sudhanshu
भाई ये क्या
बढ़ा दीजिए,
Trivedi, नहीं, this is the big statement,
तरीका है बीच में डिस्टर्ब करने लगे आके?
हमारी जानकारी बढ़ा दीजिए कि
this is the biggest statement ever by
नहीं नहीं, ये तरीका ठीक नहीं है।
मोदी जी जन्मजात
any political leader on
बीच में बड़ा बार
पिछड़े हैं या
prime minister. Okay
डिस्टर्ब करके फिर अपना ले गए।
मोदी जी
okay, Sunil Yadav made his
तो मेरे
मुख्यमंत्री बनने के बाद
point.
भाई सुनील यादव जी कान खोल के सुनिए,
पिछड़े हुए। मो नहीं देखिए
एक second Sudhanshu, okay okay, lot
मेरे भाई कान
देखिए
of reaction,
खोल के सुनिए
अमीश भाई
lot of reaction
Sunil Yadav,
अमीश भाई
on social media on this. Okay, Sudhanshu Trivedi, make your point.
अमीश भाई
सुनिए Sunil Yadav ji कान
एक second, one second, Sunil ji, एक
अमीश भाई
खोलिए और
second, let
मैंने
सुनिए।
BJP MP make his point, let Bharatiya Janata Party MP make his point, make its point.
Sunil Yadav ji uncomfortable fact से घबराइए नहीं, डरो मत।
Okay, lot of, बहुत सारे रिएक्शन है सोशल मीडिया पर इस विषय को लेकर।
राहुल गांधी ने कहा था डरो मत।
Sudhanshu,
मैं जन्मजात पिछड़ा बता रहा हूँ। पश्चिम बंगाल की सरकार ने इक्यानबे जातियों को पिछड़े में डाला, उसमें तिरासी मुसलमान थे, वो जन्मजात पिछड़े थे। जब पिछड़ा वर्ग आयोग ने उनसे सवाल पूछा, जो कि संवैधानिक दर्जा मोदी जी ने दिया है, तो पश्चिम बंगाल की सरकार क्या बोली? ये कन्वर्ट होने से पहले ऐसे थे इसलिए दिया है। गजब है, कर्नाटक की सरकार ने, कांग्रेस ने कहा सारे मुस्लिम पिछड़े, वो जन्मजात पिछड़े थे। जो जो वहाँ पे तेलंगाना की सरकार ने डाल दिया, तमिलनाडु की सरकार ने मुसलमानों को डाल दिया, वो जन्मजात पिछड़े थे। ये पिछड़ों के जो दिखावटी अलंबरदार हैं, ये चुप्पी साध लेते हैं, क्योंकि वो मजबूत वाला वोट बैंक है। वो दलितों के लिए बताना चाहता हूँ, दलितों का reservation in promotion Samajwadi party की सरकार ने खत्म किया और वो रेट्रोस्पेक्टिव खत्म
okay okay, Brijmohan Agarwal wants to okay, Brijmohan Agarwal wants to react. Okay, Brijmohan Agarwal, okay, NDA reaction is important, NDA wants to react.
भाई
किया,
Okay,
पाँच सेकेंड
हजारों दलितों को
Sunil Yadav, I will give you a chance.
अमीश
Brijmohan
डिमोट कर दिया।
भाई।
Agarwal, Brijmohan Agarwal, Brijmohan Srivastava, sorry, Brijmohan Srivastava, I am really
वो आके कहते हैं हम आरक्षण की बात करना चाहते हैं।
आपकी आवाज नहीं, आपकी आवाज नहीं आ रही।
sorry sir, I am really sorry.
अम, अम, कोई बात नहीं।
Brijmohan ji,
अमित जी क्या पूछा आपने, क्या पूछा कि आवाज नहीं आई आपकी?
मेरा सवाल है, जो बोला गया कि मोदी जन्मजात पिछड़े नहीं है, उस पर आपकी राय क्या है, जो अभी समाजवादी पार्टी ने बोला?
इस पे देखिए अमित जी, इस पे हंसने के अलावा और क्या किया, बोला क्या जा सकता है? इस ढंग की बात जिसको पूरा विश्व जानता हो कि वो पिछले वक्त से हैं, इसके लिए कोई उनको प्रमाण पत्र की भी जरूरत नहीं है।
जिस समय की बहुत बड़ी खबर आ रही है, उत्तर प्रदेश में शिवपाल यादव ने अधिकारियों को खुली धमकी दे डाली है। कार्यकर्ता लाल कलम से अधिकारियों का नाम लिख लें। सीधे तौर पे कहा गया है एसपी की सरकार बनेगी तो पूरा हिसाब किताब होगा। 2027 में बन जाएगी समाजवादी पार्टी की सरकार तो अधिकारियों के साथ पूरा हिसाब किताब होगा। शिवपाल यादव की अधिकारियों को यह बड़ी धमकी है, शिवपाल यादव की अधिकारियों को यह बड़ी धमकी है। इस समय की बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है। सीधा मैं सुधांशु त्रिवेदी का रुख करता हूँ। सुधांशु त्रिवेदी, 27 में सपा की सरकार आ रही है, अधिकारी नोट कर ले।
देखिए, वो जो ख्वाबों ख्यालों वाली सरकार है और जिस प्रकार की बात बोल रहे हैं, इनकी दो बातें समझिए। इनकी मानसिकता यही है। अभी 2022 के चुनाव में याद करिए, अखिलेश यादव जी की रैली का वो वीडियो, ए पुलिस ए पुलिस, संभल के रहो। याद करिए संभल के इनके कार्यकर्ता का वीडियो जिसमें पुलिस वाले से ने चालान किया, बगैर हेलमेट के चल रहा था, तो कहता अब कर ले तू चालान, इसके बाद या तो तू रहेगा मैं या रहूँगा। तो इसलिए ये जो आप ये बात करें, और अंत में एक ऑन द लाइटर नोट मजाक में कहना चाहूं, एक हम लोग की तरफ गाँव देहात में कहावत होती है कि आधी रात का खांसी आवे और सही शाम से मुँह फैलावे। मतलब मैं सोच रहा हूँ कि आधी रात को खांसी आएगी तो सूरज ढलते ही मुँह फैलाना शुरू कर दिया। मेरे भाई, अभी 2027 बहुत दूर है और याद रखिए कि 17 में भी हमारी सरकार थी, 22 में भी हमारी सरकार है, 27 में भी हमारी सरकार रहेगी। वैसे शिवपाल जी के ये अरमान हैं या ये अखिलेश जी के अरमान पर पानी फेरने का काम है, ये जरा मुझे लगता है सुनील जी से पूछ लीजिए।
जी जवाब जवाब लेते हैं। ओके ओके, जवाब जवाब। सुनील यादव,
जी जी।
ये धमकी भरा अंदाज सपा सपा में अलाउड है?
देखिए अमीश भाई आ, मैं आपके कार्यक्रम के नहीं नहीं कोई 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 धमकी भरा अंदाज नहीं है।
अब्बास अंसारी भी मुझे याद आ रहे हैं, जिन्होंने अब जिन्होंने पुलिस के लिए बोला था कि हिसाब किताब पूरा होगा 2022 में, कोई अफसर कहीं नहीं जाएगा, अब्बास अंसारी ने बयान दिया था।
मुझे लगता है मुझे लगता है आ, मुझे लगता है कि जैसे आ, मेरे जैसे कार्यकर्ता के पास लाल डायरी है, लाल पेन से उन सभी अधिकारियों का नाम और उन सभी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का नाम लिखा जा रहा है जो गलत कर रहे हैं, जो ज़िम्मेदारी से हट करके काम कर रहे हैं, जो कानून को तोड़ करके काम कर रहे हैं। स्वाभाविक है उनके नाम होंगे तो उनको जेल भेजना थोड़ा आसान रहेगा, उनका इलाज करना थोड़ा आसान रहेगा, तो उसमें कौन सी बड़ी बात है? जो कानून तोड़ेगा उसकी जगह तो जेल में है। भाई बीजेपी अभी सरकार में है, आप दंगाइयों को बचा सकते हो, भ्रष्टाचारियों को बचा सकते हो, बलात्कारियों को बचा सकते हो, लेकिन जब जनता जनार्दन का निर्देश आदेश आ जाएगा आपको बदलने का, मैं एक बात केवल कह दूँ, एक बात कह दूँ, मैं मैं केवल एक बात कह के खत्म कर रहा हूँ।
जी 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 thirty second, thirty second, thirty second, okay Sudhanshu thirty second, then Anand Dubey. Ji ji टाइम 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 लिमिट है।
2000 2027 का चुनाव जब होगा तो दिल्ली में मोदी जी की सरकार नहीं होगी, ये आप नोट कर लीजिएगा।
ओके सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी 2027 का जब चुनाव होगा तो मोदी जी की सरकार नहीं होगी, और सपा का नंबर इतना अच्छा आया कि उन्हें पूरा अनुमान है कि 27 में सपा आएगी और सब कुछ बदल जाएगा उत्तर प्रदेश के अंदर।
और 24 में हम लोगों ने हाफ़ किया है, 27 में हम लोग साफ़ करेंगे।
देखिए, एक इनके दिल की आरजू कैसे उभर के सामने आ गई, इनके मुँह से निकला जेल जाएँगे, जबकि जेल जाना अदालत तय करती है। आ गई सपा की असली हकीकत सामने। और 27 तो मेरे भाई छोड़िए, पहले सात सीटों का मामला तय कर लो और उसके बाद बताना कि 27 में सरकार रहेगी या नहीं। इसीलिए मैं कह रहा हूँ, ये ख्वाबों ख्यालों की बात छोड़ दीजिए, तुम्हें इस बात का यकीन ही नहीं है कि तुम्हारे पैरों के नीचे जमी ही नहीं है। इसलिए पहले हमसे लड़ना छोड़िए, जरा कांग्रेस से।
ठीक है जी जी, वक्त एक अंतराल का है, ब्रेक के उस पार CNBC Awaaz के टक्कर में एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी। आप देख रहे हैं CNBC Awaaz का टक्कर, और टक्कर के ट्यूसडे एडिशन में एक बार फिर आपका जोरदार अभिनंदन है। और अब वक्त है सत्य और तथ्य का। प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती व्यूअर्स। बीते 10 साल में भारत की विदेश नीति में कितना बड़ा बदलाव आया है, इसका नजारा आजकल पूरी दुनिया देख रही है और डंके की चोट पे देख रही है। और भारत की मजबूत कूटनीतिक जीत का ताजा और बड़ा उदाहरण यह है कि भारत और चीन के बीच अब एलएसी पर पेट्रोलिंग के लिए 2020 की स्थिति बहाल करने पर सहमति बढ़ गई, बन गई है। यह बड़ा है, यह घटनाक्रम आप अपने आप में बहुत बड़ा है, क्योंकि 4 साल बाद चीन और भारत के बीच जो दुश्मनी की दीवारें खींची थी उस पर विराम लगता हुआ दिख तो रहा है। ये खबर सिर्फ इतनी ही नहीं है व्यूअर्स, आज मैं आपको इसकी इनसाइड स्टोरी बताऊंगा। इस कहानी की नींव भारत से 11,400 किलोमीटर दूर कनाडा में पड़ी। खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के मामले में कनाडा ने भारत को कटघरे में खड़ा की करने का एक दुष्कर्म प्रयास किया। भारत ने कनाडा को उसी की भाषा में जवाब दिया, करारा जवाब दिया, तो अमेरिका भी इस विवाद में कूद पड़ा। अमेरिका ने एक और खालिस्तानी आतंकी पन्नू के पक्ष में भारत पर आरोप लगाए और वो भी गंभीर। प्रधानमंत्री मोदी ने वेस्टर्न वर्ल्ड को इस दादागिरी को, को सिरे से खारिज करते हुए साफ-साफ शब्दों में कहा कि भारत हल्के फुल्के रिश्तों में यकीन नहीं रखता। दो देशों के संबंधों की बुनियाद बहुत विश्वसनीयता के आधार पर होती है। दुनिया भर पर दादागिरी चलाने वाले अमेरिका और उसके अलायंस को यह दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के मुखिया की तरफ से सीधा और बहुत कड़ा और बड़ा संदेश था। भारत की असर्टिवनेस का सबूत यह है कि हमारा चीन से विवाद लगभग सुलझ गया है। हम वेस्टर्न वर्ल्ड के दबाव के बावजूद रूस से तेल खरीद रहे हैं। भारत ईरान से भी बात करता है और हमारे इजराइल के साथ भी बहुत बहुत मजबूत संबंध है। डिप्लोमेसी का सबसे बड़ा की पॉइंट मैसेजिंग होता है और शतरंज के खेल की तरह डिप्लोमेसी में भी शह और मात के बीच मजबूत इच्छा शक्ति, क्लियर विजन और नेशन फर्स्ट वाली सोच होनी बड़ी आवश्यक है। और प्रधानमंत्री मोदी की सूझबूझ और समझदारी के चलते भारत कूटनीति से कारोबार तक अब दुनिया में अपना स्टैंड बड़ी मजबूती के साथ रखने वाला देश बन चुका है। जब नरेंद्र मोदी शासन में आए थे 11 साल पहले तो उन्हें नौसिखिया कहा जाता था कि उन्हें डिप्लोमेसी के बारे में का डी भी नहीं पता है, लेकिन आज शायद दुनिया के देश, दुनिया के बड़े-बड़े नेता मोदी से सीखते होंगे डिप्लोमेसी के अंदर, क्योंकि किसको कैसे साधना है ये भारत करके दिखा रहा है और ये टीम मोदी और टीम इंडिया करके दिखा रही है। तो फिलहाल टक्कर के आज के एडिशन में इतना ही। उम्मीद है आज का कार्यक्रम आपको जरूर जरूर पसंद आया होगा। नमस्कार, गुड नाइट।